नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Chandan Poddar और बात करते हैं आज की top business news की। सबसे पहली न्यूज़ आई इंडियन कॉर्पोरेट्स के लिए। देखिए, इंडियन कॉर्पोरेट्स के जो प्रॉफिट्स हैं वो सबसे ज़्यादा हिट कर रहे हैं financial year 2021-22 में। देखिए, सबसे पहले क्या हुआ 2021 में कोविड की वजह से डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा वीक हो गई। सेकंड क्या हुआ, जब चीज़ें खुलने लगी, ओपन अप हुई, तो सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो गई, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन इम्पैक्ट आया। अब इन्फ्लेशन इम्पैक्ट आने की वजह से डबल जो है इम्पैक्ट हो रहा है। एक तो लोगों ने की जो परचेजिंग पावर है वो कम हो गई है, लोग जितनी परचेजेस पहले कर पाते थे वो उतनी परचेजेस नहीं कर पा रहे। देखिए, सैलरीज लोगों की इंक्रीज नहीं हुई है, सैलरी वही है। अब क्या है, पैसा कहाँ खर्च हो रहा है, जो ज़रूरत की चीज़ है। सेकंड क्या है, अगर आप बात करें कॉर्पोरेट लेवल पे तो उनकी रॉ मटेरियल की कॉस्टिंग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अब वो उस प्रॉब्लम में आ गए हैं कि रॉ मटेरियल की कॉस्टिंग बढ़ गई है, सेल्स प्राइस बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि अगर सेल्स प्राइस बढ़ाएंगे तो कस्टमर क्या होगा, उसके सब्सटीट्यूट्स पे शिफ्ट करेगा। तो प्रॉब्लम आ गई अब कॉर्पोरेट्स के कि उनका जो प्रॉफिट मार्जिन है, जिसको आप बोलते हैं net profit ratio, operating profit ratio, वो जो है बहुत ज़्यादा कम हो गई है। और इन्फ्लेशन जो है वो सबसे ज़्यादा इस समय खतरनाक हो रखा है ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के लिए और एफएमसीजी सेक्टर के लिए। अगर इसमें भी मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा इंपैक्ट है ऑटोमोबाइल और कंज्यूमर ड्यूरेबल्स पे, क्योंकि स्टील के प्राइसेस एंड जो दूसरे मेटल्स के प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा जो है ओवर the time बढ़ गए हैं। तो ये प्रॉब्लम जो है इंडियन कॉर्पोरेट्स फेस कर रहे हैं और माना जा रहा है कि इस साल थ्रू आउट the year जो है ये प्रॉब्लम बनी रहेगी और इससे जो है आने वाले समय के अंदर कहीं ना कहीं प्रॉफिट मार्जिन जो है लो देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं बात करूं कार मेकर्स की ऑपरेटिंग मार्जिन की, तो पूरे दशक के अंदर सबसे लोएस्ट मार्जिन जो हैं उन्होंने रिपोर्ट किए हैं और ये इस वजह से है क्योंकि रॉ मटेरियल टू सेल्स का जो रेशो है वो बहुत हाई हो गया है। और अगर आप दूसरी तरफ बात करें प्रॉफिट्स टू सेल्स का रेशो, वो जो है बहुत ज़्यादा कम हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट आया Finance minister का लेटेस्ट बयान। ये आपको समझना चाहिए कि देखिए न्यूज़ क्या है, किस तरीके से तोड़ी मरोड़ी जाती है, किस तरीके से हमें उसे समझना होता है, ध्यान से समझना इसे। अभी Finance minister जो हमारे देश की हैं, that is Nirmala Sitharaman, उन्होंने क्या बोला कि 2012-13 के अंदर जब हमें पता है कि ऑयल प्राइसेस जो थे वो लगभग 100-110 डॉलर जो है बैरल के आसपास चला करते थे, उस समय हमारे देश में पेट्रोल कितना था, 70 रुपीस के आसपास मैक्सिमम जो है वो गया था। तो अभी Finance minister ने क्या बोला कि उस समय 2012-13 में जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, that is the UPA government, उन्होंने क्या किया था, ऑयल कंपनीज को बोला कि प्राइजेस मत बढ़ाओ, ठीक है, और प्राइजेस मत बढ़ाओ ये बोला, और क्या किया गवर्नमेंट ने, उनको बॉन्ड्स जो है इशू कर दिए, बॉन्ड्स इशू कर दिए कि आपको जो भी लॉस हो रहा है, क्योंकि आप प्राइसेस हम आपको बढ़ाने से मना कर रहे हैं तो आपको लॉस हो रहा होगा, तो आप जो है ये बॉन्ड्स रख लो और इस बॉन्ड्स पे हम आपको जो है हर साल इंटरेस्ट पे करते रहेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है Finance minister ने कहा कि उस समय कांग्रेस ने अपने प्राइसेस जो है वो मैनेज किए थे।
और उसका नुकसान जो है अब हमें भुगतना पड़ रहा है। कैसे भुगतना पड़ रहा है कि हमको जो है उन बॉन्ड्स पे जो कि लगभग लगभग उस समय 1.44 trillion के इशू हुए थे, मतलब एक लाख चौवालीस हजार करोड़ के, जो कि आज भी एक लाख तीस हजार करोड़ रुपए के हैं, मतलब हमने रीपेमेंट करी है मात्र पंद्रह हजार करोड़ रुपए के आसपास की जब से, उस पर हमें सालाना जो है लगभग नौ से दस हजार करोड़ रुपए का इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, ऐसा Finance minister का कहना है। और इस वजह से गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर है और गवर्नमेंट जो है प्राइसेस कम नहीं कर सकती। मतलब कितना प्रेशर है, मोटा मोटा दस हजार करोड़ रुपए का इंटरेस्ट का, और टोटल डेट का अमाउंट कितना खड़ा हुआ है अभी एक लाख तीस हजार करोड़, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं, ये तो था उनका स्टैंड, अब आते हैं फिर मैंने कहा थोड़ा डेटा चेक करते हैं, फैक्ट चेक करते हैं, तो क्या रहा। देखिए फैक्ट चेक में ये देखने को मिला कि अगर सिर्फ आप 2020-21 की बात करें ना, हमारे देश के अंदर जो एक्साइज ड्यूटी पे कलेक्शन था पेट्रोल और डीजल के ऊपर, that was 3.35 lakh crore. मतलब आप समझते हैं लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए का कलेक्शन पेट्रोल एंड डीजल पे एक्साइज ड्यूटी से सेंट्रल गवर्नमेंट के पास गया। और आपको लग रहा होगा कि साढ़े तीन लाख करोड़, हाँ जी, अब ये कितना ज्यादा था मैं आपको बताता हूं कि इससे सिर्फ अगर आप एक साल पहले जाते हैं तो एक साल पहले ये मात्र जो है आपका कितना था, एक लाख अठहत्तर हजार करोड़, मतलब 19-20 के अंदर that was 1.78 lakh crore, और ये जो है 20-21 में बढ़ के कितना हो गया 3.35 लाख करोड़। लोकसभा के अंदर इन्हीं के मिनिस्टर ने ये बोला कि ये जो फ्यूल प्राइसेस की जो, जो हमारी कलेक्शन थी ये कम रही क्योंकि डिमांड इतनी स्ट्रांग नहीं थी, अगर डिमांड सही होती तो ये कलेक्शन और ज्यादा हो सकती थी। ठीक है, मैं मानता हूं कि उस समय गवर्नमेंट ने मैनेज किया होगा, इस समय आप पे इंटरेस्ट है, तो इतना जो डिफरेंस है 88% जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी आप ज्यादा इकट्ठी कर पाए 19-20 के मुकाबले 20-21 के अंदर 88%, उसमें से आप सबसे पहले ये रीपे कर दो, उसको भी रीपे कर दोगे तब भी आपके पास सरप्लस बचेगा। और चलो आप ये तो पुराने रेवेन्यू में से आप रीपे कर देते हैं, उसके बाद इसके बाद जो है आप इस साल आराम से प्राइसेस को मैनेज कर सकते हैं, उसे कम कर सकते हैं। ये दस हजार करोड़ रुपए का प्रेशर कि उस पुरानी रेट का चल रहा है एंड ऑल, इस तरीके से भैया इकोनॉमी नहीं चलती। अगर आप बात करें एक्साइज ड्यूटी ऑन पेट्रोल की, इसको बढ़ा करके जो है 19.98 पर लीटर थी, जिसको बढ़ा के बत्तीस रुपये नब्बे पैसे जो है वो कर दिया गया। और डीजल पे बात करें तो जो ये पंद्रह रुपये तिरासी पैसे पर लीटर हुआ करती थी, इसको बढ़ा करके इकतीस रुपये अस्सी पैसे जो है वो कर दिया गया। मतलब लगातार कंसिस्टेंटली जो है जितने प्राइसेस कम हुए इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, एक्साइज ड्यूटी बढ़ाकर गवर्नमेंट के खजाने बढ़े, अच्छी बात है। I am not denying to this कि गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं आना चाहिए, गवर्नमेंट पे पैसा आना चाहिए, that is necessary for infrastructure development and that is happening within the economy. But आप एक चीज बताइए, वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का सोर्स क्या है? क्या मेरे पास कोई एक ऐसा पाई चार्ट आप बना के दे सकते हैं कि वो आप एक तरफ कह रहे हैं कि हम देश में असेट मोनेटाइज कर रहे हैं, आप एक तरफ बोल रहे हैं कि हम ये वाले इंडस्ट्रीज जो पीएसयूज हैं उसके शेयर्स बेच के फंड्स रेज कर रहे हैं, उसके बाद आपका GST collection all time high चल रहा है, इनकम टैक्स कलेक्शन आपका ऑल टाइम हाई चल रहा है, GST collection all time high चल रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के नाम पर उसका पाई चार्ट क्या है? एक तो कोई हो कि भैया इतना सोर्स से जो ये फंड आ रहा है उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट में किस सोर्स से कहाँ लग रहा है, और उसके बाद भी आप ये बोलते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में प्राइवेट सेक्टर को आगे आना चाहिए। अभी आपके पीयूष गोयल कॉर्पोरेट मिनिस्टर का कहना था कि भैया डोमेस्टिक डिमांड को आप बूस्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि कॉर्पोरेट जो है दस दस पैसे बचाने में लगे रहते हैं। तो इस तरीके से आ, समझ में नहीं आ रहा कि भैया क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। लेकिन येस, एक चीज़ बड़ी स्पष्ट है यहाँ पर कि ऑयल एंड Petrol Prices को रिलैक्स करने की ज़रूरत है, अदरवाइज ये जो इन्फ्लेशन है सच में जो है रीढ़ की हड्डी देश की तोड़ने वाला है बहुत ज़बरदस्त तरीके से। दिस इज द पॉइंट जहां पे गवर्नमेंट को एटलीस्ट जो है दस रुपये लीटर का कम से कम जो है रिलीफ देना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड अरामको डील की। दोबारा से ये मुद्दा बन चुकी है। ब्लूमबर्ग में इसकी लेके रिपोर्ट छपी, उसके बाद बिजनेस स्टैंडर्ड ने आज इसे रिपोर्ट किया, उसके बाद मैं आपके सामने ये लेके आया हूँ। अब ये है क्या, मैं आपको बताता हूँ। ये बातें बहुत हवा में जोर पकड़ चुकी हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है अरामको के अंदर स्टेक लेने वाला है और अरामको कंपनी जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड में अपना स्टेक लेने वाली है। अब ये अरामको क्या है, रिलायंस तो हम जानते हैं, अरामको नहीं पता तो क्या पता। अब ये सऊदी अरेबिया की कंपनी है और वर्ल्ड की सबसे बड़ी लिस्टेड कंपनी है related to oil and petroleum products, आप ये समझिए। अब ये पीछे अपना आईपीओ लेके आए थे, सिर्फ दो परसेंट स्टेक, सिर्फ दो परसेंट शेयर मार्केट में बेचा था और तीस बिलियन डॉलर जो है उससे रेज किए थे। आज के टाइम पे इस कंपनी की वैल्यूएशन लगभग 1.9 trillion डॉलर है, जबकि लगभग 140 लाख करोड़ रुपीस के आसपास जो है इक्विवेलेंट होती है। समझ में आ गया क्या अरामको इतनी बड़ी कंपनी है। इवन रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अरामको के जो चेयरमैन हैं यसीर अल रुमायन, इनको अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में भी जो है इस बार शामिल कर लिया। एजीएम में जो है अनाउंसमेंट इसकी हो गई थी और इनके बारे में मैंने पहले भी बताया था कि सॉफ्ट बैंक में भी हैं और जितने भी बड़े बड़े मतलब आप कॉर्पोरेट्स हैं उसके अंदर जो है कहीं ना कहीं यासीर अल रुमायन जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। तो इससे इंटरनेशनल लेवल पर जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज को एक अलग पहचान मिलने के चांसेस बहुत हाई हो जाते हैं। अब बात करते हैं पूरी की पूरी डील क्या होने वाली है और उससे क्या एडवांटेजेस होने वाले हैं। तो देखिए, डील ये होने वाली है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का जो ऑयल एंड केमिकल बिजनेस है उसमें अरामको जो है लगभग बीस परसेंट स्टेक लेगा। बीस परसेंट स्टेक लेगा तो क्या कुछ कैश देगा? एक रुपया भी कैश नहीं देगा। इसके बदले में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को अरामको के अंदर वन परसेंट शेयर्स जो है वो मिलेंगे। मतलब आप देखिए क्रॉस होल्डिंग्स होने वाली हैं, मतलब यहाँ से बीस परसेंट स्टेक अरामको लेगा और हमें उस कंपनी में वन परसेंट शेयर जो है मिलने वाले हैं और बीस से पच्चीस बिलियन डॉलर के बीच में जो है टोटल डील हो सकती है, ऐसा माना जा रहा है।
अब इससे जो है फ़ायदा क्या होने वाला है, तो सबसे पहली चीज़ अरामको की जो सेल है इंडिया के अंदर क्रूड ऑयल की वो बूस्टअप होगी। और रिलायंस की अगर हम बात करें तो रिलायंस की देखिए सबसे बड़ी रिफाइनरी हमारे पास है जामनगर के अंदर, उसको एक स्टीडी सप्लाई ऑफ ऑयल जो है वो मिलता रहेगा अपनी जाइंट रिफाइनरीज के लिए। और कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो एक इंडियन कंपनी जो है वो शेयर होल्डर बन जाएगी इतनी बड़ी कंपनी की, that is Aramco की। तो एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये होने वाला है। और मैंने आपको बताया इंटरनेशनल लेवल पे जो इससे पहचान मिलने वाली है, आप देखिए जैसे आप बात करते हैं गूगल ने इन्वेस्ट किया, फेसबुक ने इन्वेस्ट किया रिलायंस के अंदर, तो फिर रिलायंस जैसी कंपनी अगर अरामको में जाती है तो इंटरनेशनल लेवल पे कहीं ना कहीं इंडिया की जो पहचान है वो अलग होती है। इवन इस साल ही जो है क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो कि डी फैक्टो रूलर हैं बेसिकली सऊदी अरेबिया के, उन्होंने कहा था कि भाई अरामको जो है अपना वन परसेंट स्टेक डाइल्यूट करेगा और एक लीडिंग ग्लोबल एनर्जी कंपनी को होगा। और नाम उन्होंने किसी का नहीं लिया था, लेकिन ऑब्वियसली भी रिलायंस इंडस्ट्रीज है, सब समझते हैं। और इससे जो है अरामको की सेल जो है उस कंपनी के अंदर, उस कंट्री के अंदर बेसिकली जो है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। तो ये जो है उनका कहना था और उसी चक्कर में ये डील जो है लगभग अब फाइनल होते हुए दिख रही है। तो ये थी पूरी की पूरी न्यूज़। उम्मीद करते हैं बहुत ही जल्दी जो है अब ये डील खत्म होगी और उसका जो फाइनल कंक्लूजन होगा डेफिनेटली आपको बताया जाएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Do subscribe this channel for all such latest updates related to business news. Thank you so much. जय श्री श्याम।